इस धर्ते पर कई प्रकार के जीव जन्तों पाय जाते हैं। किसी जानवर को देखकर ये कहना मुश्किल होता है कि वो कितना खतरनाक हो सकता है। कभी-कभी तो एक छोटा सा कीड़ा भी मनुश्र के लिए घातक साबित होता है। दुनिया में कई ऐसे सुन्दर छोटे बड़े खतरनाक जीव हैं जो किसी की भी जान सेकेंड में ले सकते हैं। इनने से कई जीव पलक छपकाते ही अपनी जहर से मौत की नींद सुला सकते हैं। इस वीडियो में जानेंगे ऐसे ही जीवों के बारे में जो दिखने में तो बहुत प्यारे लगते हैं लेकिन असल में जानलेवा होते हैं। पॉईजन डॉट फ्रॉग ये दिखने में बहुत छोटा और प्यारा होता है ये चटकीले कलर का होता है और इसकी शरीर पर कई तरह की डिजाइन बने होते हैं लेकिन आप इसकी खुबसूरती पर मच चाहिए मेंडर के प्रजातियों में बॉईजन डॉट फ्रॉग सबसे जहरीला होता है ये चोटा सा मेंडर आपको आसानी से मौत के खाट उतार सकता है इसकी कलरफूल स्किन पर ही इसका जहर होता है इसको छूना भी आपके लिए खतरनाक हो सकता है आदिवासी इसकी जहर को अपने तीरों में लगाते थे सुन्दर से दिखने वाली पफर फिर्ष अकसर महसागरू के उस हिस्से में पाई जाती है जहां पानी थोड़ा गर्म होता है इसकी लगभग 120 से जाधा प्रजातिया पाई जाती है पफर फिर्ष को उसकी मुँ में हवा भरने की काबलियत के लिए जाना जाता है जब पफर फिर्ष पर कोई हमला करता है तो ये अपने मुँ में हवा भर कर अपना आकार बड़ा कर लीती है जिससे दुश्मन इससे दूर भागता है इसका चमकीला रंग लोगों को इसकी और आकश्रत करता है माना जाता है कि जितना चटकीला इसका रंग होगा उस पफर फिर्ष में उतना ही ज्यादा जहर भी होगा पफर फिर्ष में इतना जहर होता है कि वो तीस लोगों को मौत की नीन सुला सके जपान की लोग इसे खाना पसंद करते हैं पफर फिर्श बनानी के लिए special chef होते हैं जिने पता होता है किसके किस हिस्से में जहर है शेफ की जरा सी गल्थी खाने वाली व्यक्ति की जान लिसकती है लैपर्ट सी लैपर्ट सील दिखने में बहुत प्यारी होती है पते घंटे की रफ्तार से तैर सकती है इसका उस्तन वजन करीब 450 किलोग्राम का होता है लैपर्ट सील का मुख्य शिकार पेंग्विन होते हैं लेकिन कई बार समंदर किनारे खड़े लोगों पर पानी से निकल कर ये हमला कर सकती है एंट इटर ये जानवर चीटियां खाकर अपना पेट भरता है हाथी जैसी सून का उप्योग ये चीटियों के बिल पर हमला करने के लिए करता है एंट इटर के पास देखने और सुनने की शक्ती अच्छी नहीं होती लेकिन फिर भी ये हमारे लिए खतरनाग जानवर है इसका एक मात्र हतियार है इसके तेजधार नाखुन जिससे ये किसी को भी आसानी से चीर सकता है एंट इटर ने ब्राजील में एक व्यक्ति पर अपने नाखुन से हमला कर उसे मौत की घाट उतार दिया था अस्ट्रेलिया में पाए जाने बाले इस जानवर का आथार बड़े चूही जैसा होता है इस जानवर मरे हुई पशूप और हड्डियों को खाते हैं वैसे तो ये डरपोक होते हैं और छिप कर रहते हैं लेकिन जान का खत्रा महसूस होने पर हमला भी कर सकते हैं इस डरपोक जानवर के दाथ इतने मजबूत होते हैं कि हड्डि को चूर-चूर करते इसकी दाथ इसे मनुश्य के लिए खतरनाक जानवर बना देते हैं यह जानवर अतना प्यारा है कि अगर आपने एक बार देख लिया तो आपकी नजर इस से हटे की नहीं मासूम मुस्कान और बड़ी बड़ी आखे आपको अपनी और खीचती है स्लो लोरेस शांग चानवर है लेकिन अगर इसने किसी को काट लिया तो उसका बचना मुश्किल है इस छोटे से सुन्दर और मासूम मुस्कान वाले जानवर में इतना जहर होता है कि किसी को भी मौत की नीन अराम से सुला सके इसका जहर कोब्रा की जहर के जितना खतरनाक है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेर जरूर करे साथी चैनल को सब्सक्राइब भी करे जैहिन